हेलो फ्रेंड्स, तो हमने पंवार वंश और चंद वंश पर बात कर दी थी, तो आज एक महत्वपूर्ण और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है कत्यूरी वंश, उस पर भी उससे जुड़ी तमाम जो जानकारियां हैं आपको इस वीडियो के अंदर दी जाएंगी। साथ ही आपको बताया जाएगा कि कत्यूरी शासनकाल से और कार्तिक कार्तिकेयपुर जो राजवंश है उसकी पूरी डिटेल्ड जो परीक्षा के लिहाज से भी आपको बहुत काम आएंगे, साथ में जीके जनरल नॉलेज के तौर पर भी आपके काम आने वाली हैं। तो शुरू करते हैं। तो देखिए, जो कार्तिकेय या कत्यूरी राजवंश है वो बाद में आया कुणिन्द और कुषाणों के बाद। ये उदय हुआ था आपका कार्तिकेयपुर जो राजवंश है उसका उदय हुआ और इसे कत्यूरी वंश के नाम से भी जाना जाता है। और इसके जो इसका जो उदय तब हुआ था जब हर्ष के बाद जो राजा हर्ष था उसकी मृत्यु के बाद क्या हो गया, तो राज्य बहुत सारे जो राज्य थे वो छोटे-छोटे टुकड़ों में बंट गए थे। उसके बाद ही कार्तिकेयपुर राजवंश, कुणिंद, कुषाण जैसे राजवंशों का उदय हुआ था। तो इससे पहले मैंने आपको चंद में भी कहा था और पंवार में भी कहा था कि ये खस प्रदेश के नाम से भी यहाँ जाना जाता था इसे इसे और क्योंकि हर के जो जैसे पंवार आपके संबंधित थे गुजरात से, गुजरात के राजकुमार कहते हैं कनकपाल वहाँ से आया था। और वैसे ही चंद को कहते हैं कि प्रतिहारों से इसका संबंध था, ये भी बाहर का राजकुमार था जिसका जिसका सेम कहानी है पंवार की जैसे सोमचंद की। तो वो हम दोनों बातें आपको दोनों वीडियो के अंदर स्पेशली बता चुके हैं, तो आप जाकर उन्हें देखिए और तब जाकर आपको उत्तराखंड के इस स्वर्णिम इतिहास के बारे में बहुत कुछ पता चल जाएगा, जो काफ़ी काफ़ी मदद करेगा आपको परीक्षा में। ठीक है, तो देखिए, जो हर्ष की मृत्यु के बाद एक छोटे सा राज्य उत्पन्न हुआ, वहीं कत्यूरी जो शासकों ने अपना राज किया था। तो देखिए, कत्यूरी राजवंश की स्थापना कहते हैं कि 700 ईस्वी पूर्व में हुई थी, 700 ईस्वी पूर्व में। और इतने ही वर्ष ईस्वी पूर्व को कहते हैं कि चंद वंश का भी उदय हुआ था। अगर आप वहाँ देखोगे चंद वंश वाली वीडियो में, तो हमने कहा था कि एटकिंस और बाकियों ने गेस किया है कि, कि कब चंद वंश का उदय हुआ कुमाऊं में, तो तो वही कहते हैं कि 700 ईस्वी पूर्व के लगभग वह चंद वंश का भी उदय हुआ था। तालेश्वर और पाण्डुकेश्वर के जो दानपात्रों से उल्लेख मिलता है कि जो कार्तिकेयपुर राजवंश है उसके जो राजधानी थी वो जोशीमठ हुआ करते थे। मतलब वहाँ जोशीमठ में कत्यूरी कत्यूरी जोशीमठ से कत्यूरी जो वंश के जो राजा थे वो शासन करते थे। और जो बागेश्वर में बैजनाथ का मंदिर है, समूहों से भी प्रमाण मिलता है कि जो अल्मोड़ा के कत्यूर घाटी थे उनकी राजधानी हुआ करती। तो बाद में जोशीमठ से वो कत्यूर घाटी की ओर चले गए थे। ठीक है, जनश्रुतियों में कत्यूरी शासक कहा गया था, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए कुटिला लिपि जो मिली है बागेश्वर से, कंडारा लिपि पाण्डुकेश्वर से एवं बाजनाथ में जो ताम्र अभिलेख मिले हैं उसमें जो कत्यूरी वंश का जो ऐतिहासिक साक्ष्य मिला है उसमें इसे कुमाऊं क्षेत्र का प्रथम राजवंश कहा गया है। देखिए चंद को नहीं कहा गया, कुमाऊं क्षेत्र का प्रथम राजवंश जो कहा गया है वो कत्यूरी को कहा गया है। तो ये जो चीज़ें हैं कत्यूरी राजवंश की, जो अगर पूछेगा पेपर में कि कौन सा राजवंश उत्तर कुमाऊं का प्रथम राजवंश था, तो आप आंसर देंगे कत्यूरी राजवंश। चंद पर बिल्कुल आंसर मत कीजिए, ना कुषाण पर कीजिए, ना कुणिंद पर कीजिए। कुषाण और कुणिंद एक तरफ से आप समझिए एक छोटी जो जनजाति के तौर पर ये रहते थे, इनका कुछ अभी वैसा कुछ लिखित अवशेष जो है मिले नहीं है। हालांकि इनकी कुछ सिक्के जो है प्राप्त हुए हैं अल्मोड़ा से, ठीक है। तो जो इतिहासकार है एटकिंस, उनके अनुसार जो कत्यूरी वंश था, कार्तिकेय राजवंश जिसकी बात हो रही है, उनकी जो सीमा की बात करें तो उत्तर में तिब्बत कैलाश तक फैला था, पूर्व में गंडकी नदी तक, दक्षिण में कठेर यानी रोहिलखंड तक विस्तृत था। तो आप समझिए कि ये तिब्बत हो गया, तिब्बत से लेकर दक्षिण में कठेर रोहिलखंड तक फैला था। रोहिलखंड में रोहिले रोहिला रोहिल सॉरी रोहिलों की भी बात सुनी हो गया तुमने आप आपने कि रोहिलों का भी दमन हुआ था अंग्रेज़ों के टाइम में, और वहाँ जो है जो चोरी की घटनाएं बहुत अधिक होती थी, एवं डकैती की घटनाएं, ठीक है। तो जो बागेश्वर लेख में लेख मिलता है कि जो राजवंश कत्यूरी राजवंश का जो प्रथम जिसने स्थापना की थी वो था बसंत देव, ठीक है। तो इसे आपको याद कर लेना है। कत्यूरी राजवंश का उदय की स्थापना किसने की? बसंत देव ने। और चंद राजवंश की स्थापना किसने की? सोमचंद ने। पंवार राजवंश की स्थापना किसने की? कनकपाल ने, ठीक है। तो ये आपके इम्पोर्टेंट है परीक्षा के लिहाज से। तो देखिए बसंत देव को ही प्रथम जो है परम भट्टारक और महाराजाधिराज परमेश्वर की उपाधि से कहते हैं। और कत्यूरी के जो काल को है स्वर्णिम काल भी कहते हैं, क्योंकि इन्हीं के टाइम काफ़ी ज़्यादा जो है ऐतिहासिक चीज़ों की रचना हुई, हमारी संस्कृति का विकास हुआ, जो वर्तमान में आपको दिखाई देती भी होंगी। और वास्तुकला की भी झलक कत्यूरी से हुई। कत्यूरी शैली के बहुत सारे मंदिर हैं। आ, हमने मंदिरों पर एक विशेष वीडियो डाली है, तो आप देखेंगे कि वहाँ बार बार जिक्र किया है कत्यूरी शैली, केदारनाथ कत्यूरी शैली का, या केदारनाथ शैली बाद में इसका नाम बदल दिया गया, ठीक है। उत्तराखंड शैली, सॉरी उत्तराखंड शैली को ही कत्यूरी शैली, आपको इन दोनों में कन्फ्यूज़न होगा थोड़ा, तो आपको वो अगर वीडियो देख लेंगे तो आपको हर एक मंदिर की जो है कलाकृति या की वास्तुकला शैली है उसके बारे में पता चल जाएगा। जैसे बद्रीनाथ की होगी मुग़ल शैली, तो उसमें सब जो है जानकारियाँ आपको दी गई हैं, तो आप जाकर कृपया उसे पढ़ लीजिएगा। तो देखिए कार्तिकेयपुर राजवंश है कत्यूरी वंश, ठीक है, उसके बारे में ये आ, समझना आवश्यक है कि देखिए इसके अंदर दो तीन वंशों ने राज किया है, हालांकि एक ही परिवार से थे, तो ऐसा समझ सकते हैं इनको कि वंश तो ये एक था, लेकिन बसंत देव से शुरू हुआ तो दूसरा आ गया था खरपर देव, लेकिन जो खरपर देव वंश है और तीसरा आया था तुम्हारा जो धर्मपाल के बाद आगे धर्मपाल ने जब आक्रमण किया तो कत्यूरियों पर निम्बर वंश का भी शासन हुआ, तो सोलहवादित्य, ठीक है, पहले तो आ गया बसंत देव, पहले तो, समझ लीजिए कि तीन वंशों ने राज किया था, खरपर देव, ठीक है, आपके निम्बर वंश और सोलोणादित्य। बसंत देव से शुरुआत होती कत्यूरी वंश की। कत्यूरी क्यों कहते थे इन्हें? क्योंकि कत्यूर घाटी में इनका शासन था, ठीक है, यहीं उनकी राजधानी थी। अभी ऊपर बताया ना आपको, कत्यूर घाटी में इनकी राजधानी हुआ करती, इसलिए इनका नाम कत्यूरी वंश दिया गया है, ठीक है। और इसमें जो राज करने वाले थे इसमें खरपर देव हो गया, आपके सलोणादित्य हो गया और निम्बर वंश, ये तीनों परिवार ने क्या करा था, बारी बारी से कत्यूरी वंश जो है कत्यूरी राजधानी की गद्दी पर, या कार्तिकेयपुर कहें तो ज़्यादा बेहतर है, कार्तिकेयपुर की गद्दी पर ये बैठे थे। तो देखिए बंगाल का एक शासक धर्मपाल के आक्रमण के बाद कार्तिकेयपुर पर निम्बर वंश का जो है सत्ता संभाली। तो ये भी आप ध्यान रखें, बंगाल का जो शासक धर्मपाल ने यहाँ आक्रमण किया था। तो देखिए आगे चलते हैं कि जो तीन परिवार थे, ठीक है, तो इनमें एक खरपर देव की तो हमने बात कर दी, ठीक है, तो उस वंश का जो अंतिम शासक है, अंतिम जो शासक कहेंगे तो वो है अशांति देव। इस वंश का जो है कत्यूरी वंश का सबसे अंतिम शासक है। एक प्रथम शासक और अंतिम शासक, इनको थोड़ा आपको याद रखना है। आपको कमेंट बॉक्स में कृपया बताना है, अगर आपने चंद वाली वीडियो देखी है तो बताना है कि चंद वंश का अंतिम शासक कौन था, गढ़वाल वंश का अंतिम शासक कौन था। आगे चलते हैं, देखिए कश्मीरी इतिहासकार कल्हण की जो पुस्तक है राजतरंगिणी में, ठीक है, तो उसमें भी कहा गया है गढ़वाल पर ललितादित्य मुक्त पीड़ा, इसने गढ़वाल को जीता था, उसके बारे में लिखा है। और <clears throat> इनके बारे में भी जिक्र मिलता है जोशी मठ में।
जोशीमठ से इनके बारे में भी जिक्र मिलता है। जोशीमठ का जो नरसिंह मंदिर है, कहते हैं कि जो उसकी स्थापना की थी वो ललितादित्य मुक्त पीड़ा ने किया था। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए बौद्ध धर्म के प्रभाव के कारण हिंदू धर्म की पुनर्स्थापना से समस्त उत्तराखंड में तीर्थ धामों की नींव रखी। किसने रखी थी? आदिगुरु शंकराचार्य। तो आदिगुरु शंकराचार्य कार्तिकेयपुर राजवंश के दौरान ही उत्तराखंड की यात्रा पर आए थे। और देखिए 820 ईस्वी में इन्होंने अपना शरीर का त्याग कहाँ किया था? केदारनाथ के अंदर। तो ये भी पूछा जाए शंकराचार्य की समाधि कहाँ है, तो आप कहेंगे केदारनाथ में। ठीक है, अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण जो जानकारी है कार्तिकेयपुर इतिहास की, वो मैंने पॉइंट किए हैं, तो ये आपको याद रखनी है। तो देखिए कार्तिकेयपुर राजवंश है वो कत्यूरी वंश का जो प्रथम शासक था जिसने शुरुआत की थी, स्थापना की थी, वो थे बसंत देव से। इसने नींव रखी थी कत्यूरी वंश की या कार्तिकेयपुरी राजवंश की। ठीक है, फिर देखिए ललितादित्य कल्हण की जो राजतरंगिणी में है ललितादित्य मुक्त पीड़ा, उसकी जानकारी मिलती है कि उसने गढ़वाल विजय किया था। ये उसी के समय की कहानी है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि कल्हण की, ये पूछा भी जाता है जीएस के हिसाब से भी इम्पोर्टेंट है कि कल्हण की पुस्तक कौन है? राजतरंगिणी। और उसमें किसका जिक्र आता है? ललितादित्य मुक्त पीड़ा, जो कश्मीर का एक शासक था, उसने गढ़वाल को जीता था। ठीक है, बसंत देव के बाद कौन आया था कार्तिकेयपुर पर राज करने? खरपर देव। इस वंश परिवार के लोगों ने खर पर खरपर देव वंश भी कहा। तो उन्होंने यहाँ क्या किया था? राज किया था कार्तिकेयपुर पर। उसके बाद खरतर देव के पर जो है वो कन्नौज के याद जो राजा था यशोवर्मन, उसका समकालीन था। खरकर देव के बाद जो पुत्र था कल्याण राज, वो गद्दी संभाली और उसकी जो महारानी है लद्धा देवी, उसकी पत्नी का नाम क्या था? लद्धा देवी। और खरपर देव राजवंश का जो अंतिम शासक था वो कौन था? त्रिभुवन राज। और त्रिभुवन राज ने अपने आप को परम भट्टारक महाराजाधिराज परमेश्वर की उपाधि दी थी। ठीक है, त्रिभुवन राज के बाद देखिए निम्बर वंश की, खरपर देव खत्म हुआ तब निम्बर वंश आया, यानी त्रि, त्रिभुवन राज की के बाद निम्बर वंश की स्थापना हुई। और निम्बर वंश का जो उल्लेख है वो नालंदा अभिलेख में बंगाल जो है बंगाल से मिलता है। धर्मपाल जो है उसने गढ़वाल पर आक्रमण किया, जिक्र मिलता है। यार धर्मपाल का बार बार जिक्र आता है, आखिर ये धर्मपाल है कौन? और ये आपके जीएस में है ना, इंडियन जीएस के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि धर्मपाल ने एक बहुत ही फेमस, मैं कहूँ तो कॉलेज की भी नींव रखी थी धर्मपाल ने। अब आपको ये ढूंढ कर लाना है कहीं से, नहीं पता तो आप पूछ सकते हैं मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर, अगर पता है तो अच्छी बात है।
अब देखिए जो है धर्मपाल ने आक्रमण किया और जीता था किसको, गढ़वाल को। तो फिर गढ़वाल तो नहीं कहूँगा, कुमाऊं को जीता था। तो तब स्थापित होता है किस वंश की, कत्यूरी वंश की बात। कत्यूरीपुर में किसका वंश जो वो है सत्ता संभालता है, वो है निम्बर वंश। निम्बर वंश का जो शासक था वो शैव मतावलंबी थे। तो ये देखिए शैव वंश, शैव मतावलंबी ये ज़्यादा थे, यानी शिव को मानने वाले, ठीक है। तो जागेश्वर में है, इन्होंने विमानों का निर्माण कराया था। किसने, निम्बर वंश के शासकों ने, ठीक है। इसके अलावा जो इष्टगण देव है, ठीक है, तो इसने बहुत ज़्यादा जो है शिव के मंदिरों का निर्माण कराया जो अभी तक फेमस है और बहुत पुराने हैं। इष्टगण देव, इन्हें भूलिएगा मत निम्बर वंश के शासक को, इष्टगण देव का, क्योंकि इसने उत्तराखंड को न सिर्फ एक सूत्र में बांधने का प्रयास किया, बल्कि इसने धर्म से जो शैव मत को है और दृढ़ दृढ़ करने के लिए उत्तराखंड के अंदर उसने देखिए नवदुर्गा का महिषमर्दिनी ये मंदिरों की स्थापना की जागेश्वर में। जागेश्वर में मंदिरों का समूह है, ये तो आपको पता ही होगा। जागेश्वर सबसे बड़ा मंदिरों का समूह है। लकुलीश की इसने स्थापना की और नटराज मंदिर जो सबसे पुराना मंदिर है जागेश्वर में, उसका भी निर्माण कराया था इष्टगण देव ने, ठीक है। इष्टगण देव की और कहाँ चर्चा मिलती है, तो पांडुकेश्वर लेख में। पांडुकेश्वर कहाँ है, ये आपके जोशीमठ के आ, आगे है, मतलब पांडुकेश्वर से ही आपके आ, जो है हेमकुंड की यात्रा पर लोग निकलते हैं पैदल। यहाँ पांडुकेश्वर से पैदल निकलते हैं। पांडुकेश्वर में ही आपके पांडवों के जो कहते हैं मंदिर भी हैं, ठीक है। यहाँ जो पांडवों के जो पिता थे उनका कहते हैं इन्होंने यहाँ तपस्या की थी। फिर आगे देखें तो इष्टगण देव के बाद जो आता है वो ललितसूर देव आता है। और ललितसूर देव जो है उसे कहते हैं कि बहुत ही शौर्यवान था और प्रतापी राजा ये थे। इन्होंने क्या किया, ताम्रपत्र में जो पांडुकेश्वर ताम्रपत्र में है ललित सूर को क्या कहा गया है, काली काली कलंक पंख में मग्न धरती के उद्धार के लिए बारह अवतार के समान। तो इन्हें बताया गया कैसे आपके ललित सूर को, ललित सूर देव को, ठीक है। और इष्टगण देव के बाद वो आए थे। इष्टगण देव ने नटराज मंदिर की स्थापना की है, ठीक है, और जागेश्वर के अंदर। और महेश मर्दिनी हो गया, नवदुर्गा महेश मर्दिनी लकुलिश की स्थापना इन्होंने की है।
इसके अलावा एक हमने कहा था कि द्वाराहाट को मंदिरों की नगरी कहा था हमने, और द्वाराहाट में बहुत पुराने मंदिर है। द्वाराहाट में एक मंदिर और है महामृत्युंजय, मृत्युंजय मंदिर, ठीक है। तो उसकी स्थापना किसने की थी ये आपको बताना है। वो इतनी सीधी सारी चीज़ें मैं पूछ रहा हूँ तो इसलिए क्योंकि आपके कमेंट जो है वो आए, नहीं पता है तो आप पूछ सकते हैं। बालेश्वर तथा पाण्डुकेश्वर से मिले ताम्रपत्र लेखों के अनुसार सलोणादित्य के पुत्र इच्छर देव ने कार्तिकेयपुर में सलोणा देव वंश की स्थापना की, ठीक है। ललित सुर के बाद जो है भूदेव राजा बनता है और वो बौद्ध धर्म का बहुत विरोधी था। और बैजनाथ मंदिरों में इसने, बैजनाथ के मंदिर कहाँ हैं? बैजनाथ मंदिर बागेश्वर में, और ऊपर में हमने अभी जिक्र किया था जागेश्वर के मंदिरों की। इसने क्या किया था, ललितसुर के बाद जो भूदेव आया, भूदेव ने बैजनाथ मंदिरों में निर्माण का सहयोग किया था। वो भी बहुत ज़्यादा मंदिरों का एक समूह है। बैजनाथ हो गया आपकी, ठीक है, जागेश्वर हो गया, ऐसे ही आपका आपके आदि बद्री में मिलता है। अब देखिए जो आ, बात हो गई थी किसकी, निम्बर वंश की, ठीक है। उसके बाद आता है किसकी, सुलोड़ादित्य वंश। तो सुलोड़ादित्य जो के पुत्र है इच्छरदेव, उसने सुलोड़ादित्य वंश की स्थापना की थी। इच्छरदेव ने कार्तिकेयपुर राजवंश का में सबसे विद्वान राजा कहा गया है। इसने देखिए सुभक्षी राजदेव आदि शासकों ने शासन किया। इच्छरदेव के बाद देशदेव, पद्मदेव, सुभिक्षी राजदेव, इन्होंने कत्यूर कार्तिकेयपुर राज कार्तिकेयपुर पर आ, शासन किया था, या कत्यूर घाटी भी कहें तो उस पर शासन किया था। कत्यूर राजवंश में देखिए सलोणादित्य राजवंश के बाद अशांति देव वंश का जिक्र मिलता है। अशांति देव गद्दी पर बैठा था, उसने अशांति देव के राजवंश की स्थापना की थी। अभी हमने ऊपर आपको बताया देखिए कौन कौन से राजवंशी ये आए थे। सबसे पहले देखिए यहाँ से शुरुआत करें बसंत देव, ठीक है। बसंत देव ने तो नींव रखी, लेकिन बसंत देव के बाद आया खरपर देव, खरपर देव राजवंश की उसने नींव रखी, ठीक है। और खरपर देव के बाद आपके निम्बर वंश आता है। निम्बर वंश कैसे आता है, क्योंकि जो बंगाल का शासक है धर्मपाल, वो गढ़वाल पर आक्रमण करके उसे जीत लेता है और यहाँ निम्बर वंश की स्थापना करता है। निम्बर वंश के बाद जो मैं काफ़ी शैव मंदिरों का निर्माण हुआ और इष्टगण देव था, इसमें बहुत ही विद्वान था। उसने जागेश्वर में विमान जो विमानों का है निर्माण करवाया है, ठीक है। इसके अलावा उसने उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधने के लिए जागेश्वर में काफ़ी मंदिरों का निर्माण किया है। नवदुर्गा, महिषमर्दिनी, लकुलीश और नटराज के मंदिरों का उसने निर्माण कराया। इष्ट गणदेव के बाद जो उन्हीं का गद्दी पर बैठता है ललित सूर्यदेव बैठता है। ललित सूर्यदेव ने क्या किया था? ललित सूर्यदेव ने को कहते हैं कि ये काली कलंक पंख में मग्न धरती के उद्धार के लिए बारह अवतार के समान इन्हें बताया गया था और सर्वश्रेष्ठ सौरवान था ललित सूर्यदेव के बाद भूदेव आता है और भूदेव क्या करता है? भूदेव क्या करता है? बैजनाथ में मंदिरों का निर्माण में सहयोग। भूदेव के बाद कौन आता है? सलोड़ादित्य राजवंश, सॉरी, भूदेव के बाद इच्छरदेव आता है। इच्छरदेव के बाद आता है सलोड़ादित्य राजवंश और सॉरी, भूदेव के बाद आता है इच्छरदेव और सलोड़ादित्य राजवंश की स्थापना करता है। और इच्छर जो देव है उसे सबसे विद्वान राजा भी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद जैसदेव, पद्मदेव, सुभिक्षराजदेव, ये शासन जो हैं वो शासन करते हैं कत्यूर घाटी में। और फिर जो इसका जो अंतिम शासक है, सॉरी ब्रह्मदेव, इसका अंतिम शासक ब्रह्मदेव है, वो क्या करता है? राज करता है। और मैंने ब्रह्मदेव का जिक्र आपको चंद में किया था। अगर आपने चंद वाली वीडियो देखी होगी तो आपको एकदम से क्लिक हो जाएगा कि ये ब्रह्मदेव था पर था कौन, ठीक है। नहीं पता है तो एक बार चेक कीजिए क्योंकि मैंने इनके बारे में कहा था, ठीक है। तो ये क्या था? अत्याचारी था और एक कामुक राजा के तौर पर इसे बताया गया है। इसके बाद देखिए कि ब्रह्मदेव के बाद जो है किसी भी राजवंश के यानी कार्तिकेय राजवंश पर कत्यूरियों के शासन का कोई उल्लेख नहीं मिलता है, प्रमाण भी नहीं मिलता। लेकिन ये थे, इनके जो राजकुंवर है उनको खदेड़ने का काम किया था, मैंने बताया था आपको। और इन्हीं के जो राजकुंवर राजकुंवरों को ये उत्पात इन्होंने गढ़वाल में मचाए थे और फिर तीलू रौतेली ने इन्हीं को फिर युद्ध में पराजित कर वापस भगाया था। तो चंद जो वाली वीडियो है चंद शासकों की, उसमें मैंने बताया है कि जो कत्यूरी शासकों को जो बचे हुए थे उनके राजवंशों को या कहें तो उनके राजकुमारों को किसने गढ़वाल की तरफ खदेड़ा, ये आपको बताना है। अगर आपने जाकर वो वीडियो नहीं देखी है तो कृपया देखिए, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन बन के आएंगे और काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपकी परीक्षा से लिए, आपकी परीक्षा के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है और मेरी ये जानकारी आपको अच्छी लगती है तो कृपया लाइक करें।
इसी तरह और सहयोग करें, क्योंकि तभी जाकर आगे चीज़ें कुछ और नहीं कुछ बताने में आपको मज़ा आएगा। तो देखिए बद्रीदत्त पांडे जो हैं उन्हें कत्यूरी वंश को क्या कहते थे? सूर्यवंशी कहते थे, ठीक है, सूर्यवंशी कहते थे। और देखिए सूर्यवंशी से याद आया, सूर्य मंदिर है एक आपके अल्मोड़ा में, एक आपके टिहरी में, तो इनको भी आपको देखना है। और इनकी जो प्रमुख भाषा कौन सी थी? संस्कृत और पाली थी। तो यहाँ पर ख़त्म होता है कत्यूरी वंश। तो ये सारी महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी कत्यूरी वंश से रिलेटेड, और आपको ये पढ़नी है। और वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें और लोगों को भी बताएं। साथ में जो है आप अपनी राय सुझाव कुछ भी हैं कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए। Bye bye.